दोस्तों बेंगलूरू की एक 70 साल की सीनियर जर्नलिस्ट के साथ में एक साइबर फ्रॉड हो चुका है जो की 70 साल की होने के बावजूद भी समझ नहीं पाई कि ये फ्रॉड है दरसर पहले-पहले तो उनको लग रहा था कि ये फ्रॉड है या स्कैम होगा लेकिन उन्होंने किस तरीके से इनको अपने जाल के अंदर फसा लिया और आठ दिन के लिए एक होम प्रीजन में ही डाल दिया एक तरीके से मतलब इनको डिजिटली कह दिया गया है तुम इस घर से भाहर नहीं निकल सकती इस घर में ही रहने वाली हो क्योंकि यहां पर नकली मुंबई पुल जिस का अंसाइनमेंट के अंदर ड्रग्स है आपका क्रेडिट कार्ड है और आप से जुड़ी ही कई सारी चीजे हैं जिसकी वएसे आप पर शक हो जाता है तो मुंबई पुलिस को हमने खबर कर दिया वो आपसे कॉंटेक्ट करेगी बब मुंबई पुलिस इनको कॉंटेक में ही रहती है इन 8 दिनों तक ही अपने घर से कदम बाहर तक नहीं निकालती है यह कहती है कि शुरू शुरू में तो मुझे लगा शायद फ्रॉड होगा लेकिन जब एक हायर ओफिशल जो कि पुलिस वाला होगा उनकी कॉल आती है इनको वो वेल ड्रेस्ट के अंदर थे और उनका सेटप भी काफी तकड़ा था और वीडियो कॉल पर पूरी बात हुई जहां पर उन्होंने उनका सेटप देखा उनको पूरी तरीके से यकीन आगे कि यह तो पुलिस वाले क्यूंकि दूसरे नकली पुलिस वाले भी उनके पास में आ रहे थे कि जहें सर हमने पकड़ा है या फिर कोई आ जाता है कि साहब यह काम है मतलब वो भी वेल ड्रेस के अंदर होते हैं और उनके पास में कॉल पे कॉल भी आ रही होती दूसरे फोन के साथ में जिसको देखकर उनको ऐसा लगता है कि यह तो असली डी सीपी है और इनके साथ में बात हो रही है जिस तरीके से इंगलिश बोलते हैं उनकी इंगलिश भी काफी जादा फ्लॉलेस होती है और जिस तरीके से वो बात करते हैं उससे भी लग जाता है कि यह बिलकुल असली ही पुलिस वाले हैं उपर से यह इनके आधार कार्ड की डिटेल भी इनको दे देते हैं कि आपका न अगर आप घर से भाहर निकली तो आपको अरेस्ट कर लिया जाएगा तो 15 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर तक ये घर के अंदर ही रहती है और डर के मारे भाहर नहीं निकलती है जहाँ पर इनको ये भी कहा जाता है कि आपका बैंक लिंक है हवाला से मतलब कि आपके बैंक से कई सारी ऐसी ट्रांजेक्शन भी हुई अभी रिसेंटली जो की हवाला से लिंक है और आपने पैसे इधर उधर किया तो आप पे केस काफिजा तगड़ा हो जाता है लेकिन हमें ऐसा लगता है कि आप इनोसेंट है आप जिस तरीके से अपने आपको बया कर रही है बता रही है उ आपको इतने रुपे देने पड़ेंगे तब जाके आपका पीछा छूट सकता है इस केस के साथ में लेकिन उसके बाद में फिर बैंक की तरप से भी कॉल आती है कि यह इतने लाख रुपे आप किसको भेज रही है मतलब सब नकली होता है एक एक करके अलग अलग जैने इन हैं आजकल के साइबर क्रिमिनल की जिनके पास में इतना तकड़ा सेट अप रहता है उतने जादा बंदे रहते हैं पूरी की पूरी जब वीडियो कॉल चलती है तब उनके पास में एक नएक बंदा आता रहता है ताकि लगे कि असली का ऑफिस है असली का पुलिस सेशन है कुछ इस तरीके से भी अप सैट अप बन चुके हैं जोस्तों मौल्दिफ्स के प्रेजिजेंट मौहमद मैजु घूम के आये हैं चाइना से जहां पर पांच दिन की उस विजिट के अंदर इन्हों ने पतानी कौन-कौन सी ताकत की दवाईयां ली हैं जिसके बाद में यह एक ट्रूप्स हैं हमारे इनके देश के अंदर जो की इनी की हेल्प के लिए थे इनी की ट्रेनिंग के लिए थे इनी के एक्क्यूप्मेंट की मैंटेनेंस और सर्विसिस के लिए थे लेकिन यह कहरे है कि नहीं हमें नहीं चाहिए हम कहीं और से काम कर वा लेंगे आप अप और समद्र का लेवल राइस होता चला जा रहे हैं दिखने वाले भी नहीं है लेगिन ऊपर से अब यह और बात कहते हैं कि आप कितनी ही बड़ी कंट्री हो लेकिन आप हमें बुली नहीं कर सकते आप हमें डुरानी सकते तो यहां 15 मार्च तक हटा लो नहीं हमें निची और मै लख सारी चीज़े चाइना से करवा सके क्योंकि वन रोड वन बैल्ट इनिशेटिव के अंदर भी इन्वाल्व थे खेर वो हो ना हो लेकिन हाँ चाइना के ट्रैप में तो यह फसी जाएंगे इंदा है फिर मालूम चल जाएगा दोस्तों सोशल मीडिया के ऊपर जो कमेंट वाला या क्रिटिसाइज करने वाला युद्ध तो हमेशा चलता ही रहता है जहां पर इंडियन यूटूबर के साथ में जो वह तो खेर आपको पता ही होगा पचास लाग का जुर्माना अब यहां पर एंड्रू टेट के साथ में एक इंडियन अमेरिकन डॉक्टर की चल र होगा तो इसके बाद में यह लिख देते हैं कि भाईया मुझे भी वैक्सिनेटीड गल्स पसंद नहीं है अब इदर से यह अपने आपको जस्टिफाय करने लग जाती कि देखो मैंने इसलिए का था यह क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जो एब्स वाले लड़के होते हैं यह लोगों को ही पसंद आते होंगे और यह थोड़े से अग्रेसिव भी होते हैं और मुझे तो कई सारी डेट्स ऐसी आई हैं जिन में एब्स वाले लड़कों को मैंने रिजेक्ट कर दिया है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कई सारी लड़कियों ने भी किया होगा उनक कोई प्रसंद नहीं आते होंगे इसके बाद में यह लिखते हैं कि भीया मुझे तो बड़ी निराशा हुई कि आपने मुझे एट्रेक्टिव नहीं समझा की इरती जी मैं तो बस अपने आम्स का साइज बढ़ा कर रहा था आपकी नोस से